प्यारी सासंगजी वाहेगुरुजी का खालसा वाहेगुरुजी की फते सासंगजी जे बंदेदी सेथ ठीक रहूगी ताहीं ओहो गुर्बानी भी सुन सकता है कीरतन कथा भी सुन सकता है ते गुर्दवारे भी जा सकता है जे ओधी सेथ ही नी ठीक रहू ताकि उसने कीरतन सुनना ते की उसने पाठ करना सो एसलई दास आप जीनू आज कुछ अजहियां सेथनाल संबंदित जानकारियां देन लगया है आओ आपां सारे मिलके इस ते अमल करन दी कोशिश करिये ताके साड़ी सेथ चोस्त ते द्रुस्त रह सके सा संगर जी 90% रोग केवल अपने पेट तों पैदा हों देया पेट विच कब ज नहीं रहनी चाहिए दी नहीता रोगां विच कदे कमी नहीं आये की जड़े लोग मीट, मास, मचली खान देया केवल 160 रोग ता ओनान हों देया 103 रोग पर शादा शकन तों बाद या कहलो रोटी खान तो बाद पाणी पीन नान हों देया पाणी सिर्फ रोटी खान तो एक केंटे बाद ही पीना चाहिए दा ते असी रोग चापीन नाण हुन देया जेड़ी के अपनु कई साल न तो गुमारी लगी हुई चापीन दी बहुत काटलोग लसी ते निभू पाणी दा प्रयोग कर देया अड़ताली रोग एलमीनियम दे बरतन या कुकर वेज खाना पुकॉन नाण हुन देया शराब, कोल ड्रिंग दे चाप दे सेवन नाण हुर्दा रोग उत्पन हुन दे आंड़ा फान नाण हुर्दा रोग पत्री दे गुर्दयां दे खराब भून दे चांस जादा हुन दे है ठंड़ा पानी ते आईस क्रीम नाड़ जड़ी बंदे दी बड़ीयात हुन दिया है और सिकुड सक दिया है मेगी, गुटका, शराव, सूर्दा मास, पीजा, बर्गर, बीडी, सिगरेट, पेपसी, कोक एदनल बड़ीयात सड सक दिया है रोटी खान तों बाद इशनान करन नाड़, पाचन शक्ती मांद पै सक दिया है, अते शरीर कमजोर हो सक दा जड़े लोग अपने बाड़ा नू रंग लों देया है, ओना दिया अखा नू नु नुकसान हो सक दा दो दचा दे नाड़, नमकीन चीज लेंड नाड़, चमडी दा रोग हो सक दा शैंपू, कंडीशनर, ते कई तरा दे तेल लों नाड़, साड़े बाड़, पाक सक देया, चाड़वी सक देया, ते दो मुहे भी हो सक देया गरम पानी दे नाड़ इशनान करन नाड़, शरीर दी प्रती रोग शक्ती काट हो सक दिया, अधे शरीर कमजोर हो जानता जे गरम पानी अपने सेरते पाईए, ता उस नाड़ अखा भी कमजोर हो सक दिया टाई बनन नाड़, अखा ते दमाग ते काफी असर होंदा है, अधे नाड़ अखा ते दमाग नू काफी नुकसान पहुंचदा है जे अपने खड़े होके पानी पीए, ता अपने जोड़ा दे विच पीड़ हो सक दिया पोजन पकौन तो बाग, जे उस विच एक्स्ट्रा नमक पाईए, ता हाई बलड प्रेशर वाद जानता है जोर लगा के छिक मारन नाड़, साड़े कना नू नुकसान पहुंच सकदा है ते मूद नाड़ साल हैं नाड़, साड़ी उमर कट जानती है जेड़े निमदे पते हुंदे है, इननू चटनी विच पाके खाया जावे ता एद नाड़ साड़ा कून शुद्ध हो जन्दा है, जेस नाड़ मलेरिया नहीं हुंदा तूलसी भी साड़े सरीर वास्ते, काफी फैदेमान्द हुंदी है साड़ संकर जी जड़ी मूडी हुंदी है, जे आपा हर रोज खाये ता ओद नाड़ भी कई रोगां तों मुक्ती मिल दी है अनार, पुराणी खांसी ते हिरदय रोगां वास्ते बहुत अच्छा मन्या गया है जे किसनों देल दी बुमारी है, ता अरजन दी छाल, लौकी दा रस, तुलसी, पुदीना, मौसमी, सेंदा नमक, गोड, चोकर युकत आटा, या कहलों मोटा आटा ए सारे दवाईयां दा काम करते है रोटी खांड तो बाद, गोड़ते सौंफ खांड नाड, पाचन शक्ती वद जांदी है, जिस नाड़ पोजन छेती हजम हो जांदा है जेड़ा कच्छा पोजन होंदा है, जिस तरह के सलाद हो गई, या फाल फरूट हो गए ओ खांड नाड, साड़ा स्रीर स्वास्त रिंदा है, ते साड़ी उमर लंबी होंदी है मुलठी चुसन नाड, काफ बार होंदी है, ते आवाज मदर हो जांदी है जड़ा पाणी है, ओ हमेशा ताजा पीना चाईदा है, या ता किसे खूदा होवे, या टूबल वगएरा दा होवे, या कड़ेदा होवे बोतल बांद फ्रेजदा पाणी, एह अनेका रोगानों उत्पन करदा है सास अंकर जी जड़ा नीम्बू होंदा है, ओ गंदे पाणी दे रोग, टाइफाइड, दस्त, पेड़ दे रोग, ते हैजा, ये ना सारें तो बचोंदा है पोजन पकण दे अड़ताली मेंट दे अंदर-अंदर ही खालेना चाईदा है, उस्तो बाद उस दी पौशकता काट होंदी जांदी है बारा केंटे बाद पशुआ दे खाने दे लाइक भी नी रहनदा, मिट्टी दे बरतन चे पोजन पकौण नाड उस दी पौशकता 100% होंदी है कांसे दे बरतन वेच 97%, पितल दे बरतन वेच 93%, एलमूनियम दे बरतन ते प्रैशर कुकर वेच सिरफ साथ तो 13% ही बच दी है गेहुदा आटा, 15 दिन तो पुराणा, ते चना, जवार, बाजरा, मकी दा आटा, साथ दिन तो जाधा पुराणा, इस्तमाल ने करना चाईदा 14 साल तो काटो मर दे बच्यानू, बिस्कुट, ब्रेड, ते समोसा ए नी खाना चाईदा, ए ओना वास्ते, काफी नुकसान दे हुंदे है खान वेच सेंदा नमक यूज करना चाईदा है, इस सब तो वदिया हुंदा है उस तो बाद काडे नमक दी जगा हुंदी है, ते जड़ा सफेद नमक हुंदा, ए जैर दे समान है जे सरीर दा कोई आंग जड़ जावे, ता अलू दा रस, हल दी, शहद, ए लगोंड नाड, जलन जल्दी ठीक हो जान दी है ते छाले नी पेंदे, सरों दा तेल, मुफली दा तेल, सूरज मुखी दा तेल, या नारियल दा कच्ची कानी दा तेल, ते देसी क्यों, ए ही खाना चाईदा है रिफाइंड तेल, ते बनस्फती तेल, डालड़ा वगयरा, ए नी खाना चाईदा, ए जैर दिसमान होंता है मिठे वे चासी मिशिरी, गोड, शैद, एना चीजना दा प्रयोग कर सकने है जे कदे कोई कुटा कट जावे, ता फटा फट, हल दिल गोनी चाईदी है हो सकेता ज्यादा तो ज्यादा, मिठी दे बरतन ही यूज करने चाईदे हैं तुथ पेस्ट, ते ब्राशती जगाते, दातन ते मंजन ही करनी चाईदी है जिसनाल साडे दंद मजबूत हुन दे हैं राद नू पड़ाई लखाई दा काम, बहुत ही कट करना चाईदा है ते निरोग रयाण ली, जल्दी सोना चाईदा है ते तड़के जल्दी उठना चाईदा है जदों अपना देर राद तक जाग दे हां ता शरीर दी प्रती रोदक शक्ती कट जान दी है पोजन दा पाचन भी ठीक नहीं हुंदा ते अखा नू भी रोग लग जान दा है सवेरे दा नाश्ता राजकुमार दे समान होना चाईदा है दपैर दा राजा दे समान ते राद दा पिखारी दे समान होना चाईदा है कैन दा मतलव के सवेरे दे समय खूब राज के खाना चाईदा है दपैर दे समे उस तो काट खाना चाईदा है ते शाम नू सब तो काट खाना खाना चाईदा है सो सा संक जी ए सन पुझ गलां जेड़ियां के विचार करन वलियां हन गुरु जी ने तस अनू पहला ही तड़के उठण दा हुकम कीता है ते तड़के उठके इशनान करके नेतने अंधियां बाणियां पढ़ना ते मगनो गुर्दवरे जाके दर्शन करने ते गुरु जी दे सनमुख मथा ठेकना ते ओना तो आशिरवात प्राप्त करना है फिर सारा देन बहुत ही चंगा लंगदा है ते सरीर ते मन सदा ही खिड़े रंदा है उमीद है आप जीनू दास दियां ए दसियां हो यां गलां जरूर पसांदाईयां होन गयां हो यां पुलना चुकां दी खिमा बक्षणी जी दास नू आग्या देओ वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की फते